सो WhatsApp का ये सेटिंग अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो आपको फ्यूचर में पछताना पड़ेगा। सो, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। एंड इस वीडियो में आपको WhatsApp की ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं जो कि अगर आप अभी तक नहीं किए हो तो कर लेना है, एंड अगर नहीं करोगे तो फ्यूचर में आप बहुत पछताने वाले हो। सो वीडियो को एक सेकेंड भी स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखना। आपको मैं पहले बता देता हूँ कि ये सेटिंग क्या है, कैसे करना है, एंड उसके बाद मैं फिर आपको मैं समझाता हूँ ये सेटिंग अगर आप कर लेते हो तो ये सेटिंग करने से होगा क्या। ठीक है, तो ले चलिए ले चलता हूँ आपको मोबाइल की स्क्रीन पे एंड वहाँ पे आपको लाइव करके दिखाता हूँ ये सेटिंग है क्या एंड कैसे करना है, एंड then फिर उसके बाद जो है इस सेटिंग के बारे में आपको मैं समझाता हूँ। ठीक है, तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। सो, आपको चले जाना है अपने WhatsApp में एंड WhatsApp में जाने के बाद आपको चले जाना है ऊपर में थ्री डॉट में। थ्री डॉट में जाने के बाद आपको सिंपली नीचे में एक देख सकते हो सेटिंग का ऑप्शन है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको चले जाना है एंड सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे आप फर्स्ट नंबर पे देख सकते हो एक अकाउंट का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। अकाउंट में आ जाने के बाद उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आप देखोगे फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, तीसरे नंबर पे आप देखोगे two step verification का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे में आप देख सकते हो एनेबल का बटन दिया हुआ है। ठीक है, इस एनेबल पे जो है आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद एक यहाँ पे छः डिजिट का पिन डालना है। अब ये पिन क्या क्यों डालना है, इसका क्या यूज़ है वो आपको मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। ठीक है, तो आपको कोई भी छः डिजिट का पिन डाल देना है और इसको दोबारा फिर से कंफर्म कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे एक जीमेल डालना है, ईमेल। ठीक है, एक यहाँ पे अपना जीमेल डालना है जो कि आप इस पिन को रीसेट करने में यूज कर सकते हो इन फ्यूचर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको जीमेल डाल देना है। अगर आपको लगता है कि मैं पिन भूल सकता हूँ तो यहाँ पे जीमेल आप ज़रूर डालिएगा। ठीक है, और जीमेल डालने के बाद जीमेल पे एक ओटीपी जाएगा, वहाँ से जो है जीमेल को वेरीफाई कर लीजिएगा एंड उसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना होगा। फिलहाल मैं जीमेल को कर देता हूँ स्किप एंड इतना करने के बाद सिंपली आप देख सकते हो ओके जीमेल को मैं अभी स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है मैं पिन को नहीं भूलने वाला हूँ। अगर आप पिन भूल सकते हैं, अगर आपको ऐसा लगता है तो प्लीज़ जीमेल को आप ज़रूर डालिएगा एंड डाल के उसको वेरीफाई कीजिएगा। इतना करने के बाद आपको ओके क्लिक करना है एंड इतना करने के बाद could not set pin, check your phone connection and try again. ठीक है, तो यहाँ पे नेट ऑफ था तो यहाँ पे हम मैंने नेट को ऑन कर लिया है एंड इसको जो है मैं स्किप करता हूँ। एंड इसको स्किप करने के बाद अप्लाई चेंजेस यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा two step verification है वो डन हो गया है। एंड अब आपको मैं आगे बताता हूँ कि ये इम्पोर्टेंट क्यों है एंड इसका क्या यूज़ है। सो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आप सेटिंग कर लेते हो। आप जानते हैं ये सेटिंग है क्या, ये करने से आपको फ़ायदा क्या होगा। तो जैसे कि आपने देखा इसका नाम है two step verification and अगर ये सेटिंग को अगर आप कर लेते हो तो जो भी वहाँ पे आप पिन डालते हो छः छः डिजिट का, एंड अगर आप किसी नए Smartphone, नए phone में भी अगर आप फिर से नया WhatsApp बनाते हो उसी नंबर से, देन वो पिन आपको डालना ही पड़ेगा। ओटीपी तो डालना ही है, ओटीपी के साथ साथ वो पिन भी डालना है। देन जो है आप नए नए मोबाइल में WhatsApp बना पाओगे। इससे क्या होगा, आपका जो phone है, आपका जो WhatsApp है वो 100% सिक्योर हो जाएगा, 100% मतलब सिक्योर हो जाएगा, कोई भी हैक नहीं कर पाएगा। अगर उसको ओटीपी भी पता चल जाता है फिर भी वो आपके WhatsApp को हैक नहीं कर पाएगा। एंड अगर बाई चांस अगर आप पासवर्ड खुद भी भूल जाते हो तो आप जीमेल का यूज़ करके, जो कि जीमेल आप उसमें डालोगे उसका यूज़ करके उस पासवर्ड को, उस पिन को रीसेट कर सकते हो। मगर उस पिन के बिना कोई भी ओटीपी अगर जान भी जाता है फिर भी आपके WhatsApp में लॉगिन नहीं कर पाएगा। सो ये कमाल का सेटिंग है, अगर अभी तक एनेबल नहीं किए हो तो ज़रूर कर लेना। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से मुझे फॉलो कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद।